Hello everyone, welcome to our channel Savisclasses. आज हम सीखेंगे अंक की मात्रा से बनने वाले शब्द। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। पा पा में अंक की मात्रा, ख, पंख। आ आ में अंक की मात्रा, ग, अंग। अब ऐसे ही हम और शब्दों को लिखेंगे यहाँ पर। अब ऐसे ही हम और वर्णों को जोड़कर लिखेंगे। रा रा में अंक की मात्रा, गा, रंग। शा शा में अंक की मात्रा, ख, शंख। हा हा में अंक की मात्रा, स, हंस। दा दा में अंक की मात्रा, श, दंश। गा गा में अंक की मात्रा, गा गा में आ की मात्रा, गंगा। का का में अंक की मात्रा, घा घा में आ की मात्रा, कंघा। नेक्स्ट वर्कशीट है, चित्रों के पहले अक्षर में अंक की मात्रा लगाकर नए शब्द बनाइए। यहाँ पर तीन चित्र दिए हैं, इनका पहला अक्षर हमें लेकर नए शब्द बनाने हैं। तो पहला चित्र है कमल का, हम पहला अक्षर लेंगे क, का में अंक की मात्रा। अब गमला, गमला का ग, नाग, नाग का पहला अक्षर ना, ये नया शब्द बना कंगन। दूसरा चित्र है चम्मच का, तो हम यहाँ पर लिखेंगे चा, चा में अंक की मात्रा दा, और यहाँ पर नथ, नथ का ना, चंदन। यहाँ पर चित्र है घड़े का, तो पहला वर्ण इसका होगा घा, घा में अंक की मात्रा टा, टा में आ की मात्रा, घंटा। नेक्स्ट वर्कशीट है दो तीन चार अक्षर वाले शब्दों में अंक की मात्रा लगाओ। यहाँ पर शब्द लिखे हुए हैं जिनमें अंक की मात्रा नहीं है, सही जगह पर हमें अंक की मात्रा लगाकर शब्द को पूरा करना है। तो पहले दो अक्षर के, फिर तीन अक्षर के और फिर चार अक्षर के शब्द दिए दिए हुए हैं।
अंग, रंग, भंग, संग, पंख, दंश, कंस, वंश, शंख, पंखा, कंघा, कंधा। अब तीन अक्षर के शब्द। कंगन, रंजन, चंदन, बंदर, पतंग और अंजन। च पंचायत, तंग दिल, सिकंदर। अगली वर्कशीट है, वाक्यों में अंक की मात्रा सही स्थान पर लगाइए। वाक्यों में अंक की मात्रा नहीं लगी हुई है, उन्हें हमें सही स्थान पर लगाकर वाक्य को पूरा करना है। अंजू, मंजू दो बहनें थी, राजू को तंग करती थी। तंग में ता में अंक की मात्रा। संजू छत पर पतंग उड़ाता था। चंदन शंख बजाता है। हंस का रंग सफ़ेद होता है। और अंतिम वाक्य है, बंदर केला खाता है। अगली वर्कशीट है, शब्द के आरंभ में कंग जोड़कर सटीक शब्द बनवाइए। यहाँ पर बीच में का वर्ण लिखा है, जिसमें हमने अंक की मात्रा लगा दी है तो इसका उच्चारण हो जाएगा कंग। अब हमें जो बाहर शब्द दिए हुए हैं, इसको इसमें जोड़कर नए शब्द बनाने हैं। तो पहले यहाँ पर हम लिखेंगे कंग चन कन चन कंग गन कंठी और कंधा, कंघा। तो ये पाँच शब्द बने हमारे यहाँ पर कंचन, कंठी, कंघा, कंगन, कंधा। अगली वर्कशीट है, शब्दों के अंत में रा जोड़कर नए शब्द बनाइए। यहाँ पर शब्द दिए हुए हैं, उनमें अंतिम में हमें रा जोड़कर नए शब्द बनाने हैं। तो पहला शब्द हम यहाँ पर लिखेंगे रा को जोड़कर भंडार, दूसरा बंदर, तीसरा शब्द लंगूर, चौथा शब्द संसार। पांचवा शब्द अंकुर। छठा शब्द है मंदिर। सातवां शब्द है अंबार। और अंतिम और आठवां शब्द है अंगार। है रिक्त स्थान भरो। यहाँ पर कुछ शब्द दिए गए हैं, उन्हें हमें पढ़ना है, वाक्यों को पढ़ना है और सही शब्द को वाक्य में रखकर वाक्य पूरे करने हैं। तो पहला वाक्य है, मोहित डैश उड़ा रहा है। तो मोहित क्या उड़ा रहा है? मोहित पतंग उड़ा रहा है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे पतंग। मोहित पतंग उड़ा रहा है। लोमड़ी डैश खाना चाहती है। लोमड़ी क्या खाना चाहती है? अंगूर। लोमड़ी अंगूर खाना चाहती है। चिड़िया के पंख सुंदर हैं। हमने डैश का नाच देखा। हमने बंदर का नाच देखा। सिपाही के हाथ में डंडा है। सिपाही के हाथ में डंडा है। पिताजी ने मुझे कंगन दिए। तो इस प्रकार आप और भी वाक्य देकर उन्हें अंक की मात्रा के लिखवा सकते हैं, अंक की मात्रा सिखा सकते हैं। तो आपको ये अंक की मात्रा की वर्कशीट कैसी लगी? अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। Thank you.